आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Nifty और बैंक Nifty में फ्यूचर एंड ऑप्शन कर कर क्या पैसे कमाए जा सकते हैं और कितना प्रॉफिट आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए। आइए चलकर बात करते हैं। चार लाख से शुरुआत की थी, तीन लाख अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट आ चुका है सिक्सटी डे चैलेंज के तहत। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं, अपनी ट्रेड समझाएंगे, फ्री लर्निंग बताएंगे कैसे आपको अपनी वेल्थ को बड़ा कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। सबसे पहले अगर Nifty का व्यू देखा जाए तो देखिए, इस साल जब से हमने सिक्सटी डे चैलेंज शुरू किया है, Nifty ने नीचे का रुख रखा हुआ है। सत्रह हजार चार सौ से गिरकर सोलह हजार दो सौ पचास तक पहुंच गई है। नेट सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट गिरावट है मार्केट में, ये फैक्ट है। यहां पर थोड़ा सा बियर फेज चल रहा है जो शायद अभी और तेज असर दिखाएगा। कैसे आपको बियर फेज में भी अपने पोर्टफोलियो का इंश्योरेंस करना चाहिए और अपने पोर्टफोलियो को ग्रो करना चाहिए। मंदी में भी पैसा कमाया जा सकता है। आइए रिजल्ट की समरी दिखाते हैं। ये रही हमारी करंट पोजीशन की। तो इसमें यहां पर हमने अप्रॉक्सीमेटली ये फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग है, यहां पर देखिए सारी एक जनवरी से लेकर छह मार्च तक की ट्रेडिंग है और यहां पर दो दशमलव नौ नौ लाख रुपए का प्रॉफिट कमाया है। अब आप कहेंगे आप तो दिखा रहे हैं तीन लाख अस्सी हजार रुपए, बाकी अस्सी हजार रुपए कहां से आए, उसके बारे में बताएंगे। वो हमारे अदर अकाउंट होल्डिंग के पोर्टफोलियो में है। हर चीज में फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग नहीं करते हैं, कुछ हमने अपना शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक्स भी परचेज किए हुए हैं जो हमें प्रॉफिट दे रहे हैं, तो स्टॉक में भी ट्रेडिंग करते हैं। यहां पर अगर देखें तो हमारे चार्जेस, ये चीज आपको बतानी चाहेंगे, चार्जेस महज ढाई लाख रुपए है और उसके ऊपर जीरोधा थोड़ी हरामीपना दिखाता है, दो ढाई हजार रुपए और जीरोधा ने दो हजार रुपए और एडिशनल चार्ज लिए हमारे से। तो हमें नेट तीन लाख का प्रॉफिट हुआ तीन लाख अस्सी हजार का, जिसमें से साढ़े चार हजार रुपए हमें जीरोधा को ब्रोकेज देने पड़ते हैं। इस बात का ध्यान रखिए, ब्रोकेज आपका रिलेटिवली कम होना चाहिए। ये जब हमने उनसे इंक्वायरी की दो हजार किस लिए काटे, तो उनका हरामीपना पता लगा, वो भी हम बताएंगे आपको। यहाँ पर फ्यूचर एंड ऑप्शन आखिर है क्या भला, जिसको सब लोग कह रहे हैं काफी प्रॉफिट बनता है, पर कैसे ट्रेड करें, कैसे इसमें अपनी एकाग्रता लगाकर आप पैसे कमा सकते हैं, आइए चलकर बताते हैं। फ्री लर्निंग वीडियो है आपके लिए। ट्रेडिंग से पचानवे परसेंट का रिटर्न मिला है महज साठ दिनों के अंदर। चार्जेस आपको अपने स्ट्रेटजी ऐसी रखनी चाहिए चार्जेस आपके कम रहे, यू नीड टू अर्न, ना कि आपका ब्रोकर। और आपका चार्ज रेशियो क्या है, अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो हमें बताइए अपने प्रॉफिट के चार्ज रेशियो के बेसिस पर। देखिए सिक्सटी डे चैलेंज शुरू किया है, यहां पर हमारे अभी के लिए तीन लाख रुपए का अप्रोक्सीमेटली प्रॉफिट दिखा रहे हैं। टोटल चार्जेस अबाउट थ्री थाउजेंड रुपीज। ये इसमें चार्जेस हमारे जो एडिशनल हमने स्टॉक की ट्रेडिंग की है, इसमें पूरा का पूरा segment equity and future option दोनों का है, इसलिए थोड़ा सा चार्जेस ये ज्यादा दिखा रहे हैं। यहाँ पर 2500 के बजाय 3000 के आसपास दिखा रहे हैं चार्जेस। अब अगर हम बात करें अपने स्पेसिफिकली जो ये चार्ज किए थे इन्होंने दो लाख दो हजार सात सत्तर रुपए के आसपास, ये कॉल एंड ट्रेड, जब हम ट्रेड अपने आप से नहीं कवर कर पा रहे थे, किसी वजह से मार्जिन शॉर्ट था या कुछ और प्रॉब्लम थी, तो जीरोधा खुद से काट दे रही थी हमारी पोजीशन और उसके ऊपर हर ट्रेड पर 60 रुपए का चार्ज कर रहे थे। बहुत हरामीपन दिखाया इन्होंने, जो हमने अब बंद कर दिया है। हम अपने मार्जिन के हिसाब से काम करते हैं। This is not good as a company like Zerodha. देखिए, सबसे पहले बात बताएंगे, future and option is very risky, आपको अपना एक्सपीरियंस भी जरूर चाहिए इसमें। सीधे के साधे एकदम ट्रेडिंग मत कीजिए, कुछ पेपर ट्रेड कीजिए। टेक्निकल्स आपको देखना होगा Nifty का, उसके बेसिस पर ही आपको Future Option में अपनी पोजीशन लेनी होगी। अब ऑप्शन होता क्या है, ये ये ऑप्शन बहुत नाम सुना है, पर ऑप्शन में ट्रेडिंग कैसे की जाए, आइए जरा कुछ बेसिक व्यू दिखाते हैं। ऑप्शन में दो टर्म ध्यान रखिए, शॉर्ट करना या लॉन्ग जाना। आप ऑप्शन को खरीद सकते हैं, उसका मतलब आप ऑप्शन को लॉन्ग कर दिए हैं। मान लीजिए आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा तो आपने कॉल ऑप्शन खरीद लिए, आप लॉन्ग हो गए तो आपको मार्केट ऊपर जाएगा तो आपके ऑप्शन की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। अब शॉर्ट का क्या तरीका है, मान लीजिए आपको लग रहा है कि आपका मार्केट नीचे जाएगा तो कॉल खरीदने के बजाय आप कॉल बेच सकते हैं, उसको कॉल शॉर्टिंग कहेंगे। तो I hope this point is clear. Derivative, ये एक ड्राइव्ड वैल्यू है for the Nifty index. Nifty 50 की जो वैल्यू होगी उसके स्ट्राइक प्राइसेस के मल्टीपल ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं। यहां पर ऑप्शंस आप बाय भी कर सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं। आइए जरा चलकर सबसे पहले व्यू देखते हैं। कल का Nifty करीब 16,243 के आसपास बंद हुआ है। ये हमारा लाइव कंसोल देखिए, यहां पर आज का अकाउंट वैल्यू अप्रोक्सीमेटली फ्राइडे के दिन बंद होते हैं सात लाख अस्सी हजार पांच सौ नब्बे रुपए के आसपास है, जिसमें से पांच लाख बीस हजार की इक्विटी की होल्डिंग की हुई है हमने। और यहां पर सिर्फ दो लाख रुपए एक बार डाले थे और दो लाख रुपए यहां पर डाले थे, दो लाख, टोटल चार लाख से लेकर सात लाख अस्सी हजार हो गए हैं हमारे पोर्टफोलियो का करंट वैल्यू। पूरा का पूरा आपको दिखा रहे हैं, किसी एक दिन का नहीं, कभी नुकसान भी होता है। देखिए यहां पर ट्रेडिंग नुकसान था, यहां पर फिर नुकसान हुआ, यहां पर फिर नुकसान हुआ, बट ओवरऑल पोर्टफोलियो में होना, प्रॉफिट में होना चाहिए आपका पोर्टफोलियो। अब अगर आपको हमारी स्पेसिफिक रिपोर्ट देखनी है तो क्या क्या हमने ट्रेड की, तो देखिए Future Option की पुट में हमने काम किया, पी स्टैंड्स फॉर पुट, और पुट में हमें सबसे पहले में नुकसान हुआ आठ हजार रुपए का। फिर कॉल में काम किया, उसमें डेढ़ हजार रुपए का फायदा हुआ। यहां पर फिर कॉल में काम किया, उसमें तीन हजार रुपए का फिर से नुकसान हुआ। फिर अगली कॉल में बारह हजार रुपए का फायदा हुआ। फिर उसके बाद में अगली कॉल में ग्यारह हजार नौ सौ रुपए का नुकसान हुआ। तो यहां तक सेट नहीं हो पाया था, अब उसके बाद फिर सेट होना शुरू हुआ। कॉल में उन्नीस हजार का फायदा, अगली कॉल में 2000 का फायदा, उससे आगे की कॉल में 12000 का फायदा, उससे आगे की पुट में 20000 का फायदा। पुट और कॉल दोनों में काम करते हैं, डिपेंडिंग ऑन कैसा दिन होता है। कॉल में फिर 5000 रुपए का फायदा, अगली कॉल में 9000 रुपए का फायदा और फ्यूचर में हमारे को इकहत्तर हजार रुपए का फायदा हुआ है। तो ये एक तरह से आप समझिए यहां पर पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहा है और इसकी वजह से हमारा काफी ट्रेड हो गया है पॉजिटिव रेफरेंस में। इसके अलावा और भी ट्रेड है, देखिए यहां पर फिर अगली कॉल में यहां पर 6000 रुपए का फायदा और उसके आगे अगली एक और कॉल में 5000 रुपए का फायदा और एक फ्यूचर में फिर से एक लाख साठ हजार रुपए का फायदा। तो मल्टीपल ट्रेड किया है, काफी ट्रेड नुकसानदायक भी है। आप देखिए हमेशा ट्रेड प्रॉफिटेबल नहीं होती है। यहां पर देखें, अगर आप देखें तो टोटल 4 ट्रेड हमारी रेड में गई है, नुकसान रहा है हमें काफी तगड़ा, और नुकसान भी एक दिन का नुकसान 3700, एक दिन का नुकसान 4500, एक दिन का नुकसान 6700, 6000। उसके बाद प्रॉफिट आना शुरू हुआ तो प्रॉफिट अच्छा आना शुरू हुआ। ये चीज अच्छी बात मान के चलिएगा कि प्रॉफिट यहां पर कई ट्रेडिंग में आया है और जैसे जैसे ट्रेड करते जाएंगे आपको एक्सपीरियंस बनता जाएगा, आप उस हिसाब से काम कर सकते हैं। अगर आपको हमारी यहाँ पर पॉज कर सकते हैं, हमारी ट्रेड बुक है, थोड़ा स्लो मूवमेंट में यहाँ पर पॉज करके रखेंगे, जिसको देखना है सारी डिटेल देख सकते हैं। ये पहला पेज, ये दूसरा पेज की ट्रेड ये फेच कर रहा है, तो यहाँ पर दूसरे ट्रेड, दूसरे पेज की ट्रेड है। अगर किसी को नहीं देखना है तो वो स्किप कर सकते हैं। और तीसरी ट्रेड, क्योंकि बोलते हैं कि सारी ट्रेड दिखानी चाहिए तो हम सारी चीज दिखा रहे हैं आपको, यहाँ पर पूरा ट्रांसपेरेंसी दिखा रहे हैं। आप चाहें तो इसको पॉज कर कर सारी डिटेल देख सकते हैं। ये रही हमारी सारी की सारी Future Option की ट्रेड, कब कहां पे क्या बाय किया। अब देखिए, अब आपको यहाँ क्या लग रहा है, मार्केट देखिए ऊपर से नीचे गिरता आ रहा है, मार्केट ने एक चैनल सा बना रखा है। यहाँ पर अगर आप देखें तो एक फॉलिंग चैनल बन रहा है। तो चैनल में क्या होता क्या है, इसकी अगर सपोर्ट देखा जाए तो यहाँ पर 16,200 के आसपास काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 16,800 के पास काफी रेजिस्टेंस है। तो अगर आपको लगे मार्केट यहां से और नीचे गिरेगा सपोर्ट को तोड़कर, तो आप यहां पर दो चीजें कर सकते हैं। सबसे पहला, आप यहां पर कॉल, जिसको सीई भी कहते हैं, उसको बेच दीजिए। तो कॉल को यानी कि आपने शॉर्ट कर दिया है अगर आपको लग रहा है मार्केट नीचे जाएगा। या फिर पुट, इसको पी भी कहते हैं, आप पी को बाय कर लीजिए, तो उससे आपको मार्केट नीचे गिरा तो आपका प्रॉफिटेबिलिटी हो जाएगी। तो दोनों तरह से आप कमाई कर सकते हैं। अलग अलग ट्रेड स्ट्राइक प्राइस पर काम कीजिएगा। बुलिंजर बैंड को भी ध्यान रखिए, बुलिंजर बैंड के नीचे के लेवल पर है, बैंडविड्थ 9 के आसपास है, सुपर ट्रेंड नीचे को प्रेशर लगा रहा है, आरएसआई का लेवल 34 के आसपास है। तो ये सारी चीजें आपको देखनी है। और इसके अलावा आपको Option chain Analysis भी करना है, ये चीज समझनी है। देखिए अब यहां पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहां पर खुला हुआ है, 16,000 पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट खुला हुआ है, जो कि 47,000 के अप्रोक्सीमेटली है। तो 16,000 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लग रहा है। यहां पर अगर मार्केट आए तो यहां से ऊपर आने जाने की कोशिश करेगा। अब ऊपर की तरफ को रेजिस्टेंस क्या होगा, देखिए 16,500 पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लग रहा है, जहां पर 45,000 के ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं। तो मार्केट यहां पर आया तो यहां से फिर नीचे की जाने को शुरुआत करेगा। तो ये एक रेंज बन गई है 16,500 की 16,000 के बीच में, जो मार्केट को एक लिमिट में काम करेगी। तो आप चाहे ऑप्शन को खरीदे चाहे सेल करें, बट आपको मार्केट की डायरेक्शन पहले समझनी चाहिए। पुट फायदा तब करती है खरीदने में जब मार्केट नीचे गिरे, कॉल फायदा तब करती है जब मार्केट ऊपर जाए। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखनी है। कॉल को अगर डेफिनेशन दी जाए, it's a contract given the buyer right to buy, आपके पास अधिकार है उस लेवल पर खरीदने के लिए। Put again contractor given a right to sell. हमेशा रेगुलर इंटरवल पर प्रॉफिट बुक करते रहिए। देखिए हमने कितने 60 के आसपास ट्रेड दिखाए हैं, 4 पेजेस की ट्रेड है इस इतना प्रॉफिट कमाने के लिए। तो इस बात को ध्यान रखिए, लॉसेस को कम रखिए, लॉसेस होंगे पर उनको लिमिट में काम करना है और प्रॉफिट को ग्रूम होने दीजिए। देखिए 70,000 का भी प्रॉफिट हुआ, 1,70,000 का प्रॉफिट हुआ, लॉसेस में कम कम लॉसेस आपको हर ट्रेड में करने चाहिए। जब आपको लगे आपकी ट्रेड आपके अगेंस्ट जा रही है, cut your losses quickly. Long term में जो हमारा यहां पर ट्रेडिंग प्रॉफिट आ रहा है उसको हम एक लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो बनाते जा रहे हैं, तो इक्विटी में निवेश करते जा रहे हैं, तो ट्रेडिंग भी करेंगे साथ साथ में लॉन्ग टर्म का भी बेनिफिट मिलेगा। Can one earn money in stock and market for trading? आप हमें अपना फीडबैक जरूर बताइए और चाहे तो हमें कॉन्ग्रेचुलेशन कर सकते हैं। आपको अगर ट्रेड देखनी है तो पॉज करके देख सकते हैं, और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं 6 डे चैलेंज में, हमने 299 के पेड मेंबरशिप शुरू किया फ्यूचर Option की ट्रेडिंग वालों को लिए, और उनको अपनी पोजीशन बताते रहते हैं क्या हमारी पोजीशन है। आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो hit the subscribe button, please consult a financial advisor before investing in trading, और ट्रेनिंग के लिए मेल ड्रॉप करें। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।